नमस्ते दोस्तों, Khusi Kitchen में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप सबके साथ tricolour ढोकले की रेसिपी शेयर कर रही हूँ। तो चलिए वीडियो देख लीजिए। एक बाउल ले लिए हैं, इसमें हम एक कटोरी सूजी डाल रहे हैं और जितना सूजी लिए हैं उतना ही दही ले रहे हैं और दोनों को अच्छे से हम मिलाएँगे। तो दही डालने के बाद पहले मैं इसमें नमक डाल लेती हूँ स्वाद अनुसार और इसी के साथ एक चम्मच मैं तेल डाल रही हूँ। ये कुकिंग ऑयल है, कोई भी कुकिंग ऑयल आप ले सकते हैं, सरसों का तेल छोड़ के। इसको अच्छे से हम मिला लेंगे। दही थोड़ी मीठी है तो इसलिए मैं चीनी नहीं डाल रही हूँ। आपका दही नॉर्मल है तो थोड़ा सा आप चीनी भी इसमें आधा चम्मच डाल सकते हैं। ये देखिए बढ़िया से ये मिक्स हो गया है, इसमें पानी डालने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी और इसको अब हम ढक के पंद्रह मिनट के लिए रेस्ट पे छोड़ देते हैं। ढोकला में कलर देने के लिए मैं एक ऑरेंज वाला गाजर रखी हूँ और एक मुट्ठी धनिया पत्ता है, तो ये दोनों को हम अलग-अलग पीस के तैयार कर लेते हैं। ये देखिए धनिया पत्ते का चटनी बना के मैं तैयार कर ली और इधर एक गाजर जो लिए थे उसका भी पेस्ट बना के तैयार कर लिए हैं। बैटर रेस्ट कर लिया है तो इसको एक बार हम मिला लेते हैं। अभी आप देख रहे हैं बैटर गाढ़ा हो गया है क्योंकि सूजी फूल गया है तो बैटर गाढ़ा हो गया है। तो बैटर को हम तीन भागों में बांट लेते हैं। तो मैं तीन कटोरी ले ली, इसको अलग-अलग करके रख लेते हैं। तो ये देखिए सब में मैं बराबर बराबर बैटर को रख ली। एक को हम वाइट बनाएंगे और एक को ग्रीन और एक को ऑरेंज। तो ये देखिए अब एक कटोरी में हम ये चटनी डाल रहे हैं, धनिया पत्ते का जो चटनी बनाए थे उसको डाल के और बढ़िया से इसमें मिला लेते हैं। ये देखिए अच्छे से मिलाने के बाद कितना प्यारा सा कलर आया है। आप चाहे तो धनिया पत्ते की जगह पे पालक का पत्ता भी इसमें यूज़ कर सकते हैं। तो अब दूसरी कटोरी में हम ये ऑरेंज वाला गाजर का जो पेस्ट बनाए थे ये डाल देते हैं और इसको मिलाने के बाद ये हमारा ऑरेंज कलर का तैयार हो जाएगा। तो मैं इसको भी अच्छे से मिला लेती हूँ। ये देखिए बढ़िया सा ऑरेंज कलर भी बन के तैयार हो गया है। तो आप जितना फ्रेश गाजर और धनिया पत्ता का यूज़ करिएगा उतना बढ़िया इसमें कलर आएगा। तो इस तरीके से हम मिला लिए। अब मैं वाइट वाला बैटर को मिला लेती हूँ। तो इसमें कुछ नहीं डालेंगे, बस दो चम्मच जितना पानी डालेंगे और इसको अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि ग्रीन वाला बैटर और ऑरेंज वाला बैटर थोड़ा सा पतला है और ये बहुत गाढ़ा है। तो इसमें सिर्फ पानी डाल के हमको अच्छे से मिलाना है। तो तीनों कलर का बैटर हमारा तैयार है। तो अब हम इसमें इनो डालेंगे। इनो का एक पाउच ले लिए हैं और इसको काट के थोड़ा सा हम ऑरेंज कलर वाले ढोकले के बैटर में डाल दिए हैं और इसी पाउच में हमारा तीनों कलर में हो जाएगा। तो थोड़ा सा एक चम्मच जितना इसमें मैं पानी डाल दी और इसको अच्छे से मिला लेती हूँ। बैटर में इनो डालने से पहले आप गैस पे कढ़ाई में पानी गर्म होने के लिए डाल दीजिएगा, जिस बर्तन में आपको ढोकला को स्टीम करना हो। और ढोकले को जिसमें स्टीम करेंगे उस बर्तन में भी तेल से आप ग्रीस करके पहले ही रख लीजिएगा। तो इस तरीके से मैं ये बर्तन में ढोकला को स्टीम करूँगी तो तेल से ग्रीस कर ली थी और इसी में अब मैं ये ऑरेंज वाला ये बैटर डाल देती हूँ। इसको डाल के अच्छे से एक बार हम टैप कर लेंगे और अब हम इसको स्टीम होने के लिए कढ़ाई में डाल देते हैं। तो कढ़ाई में पानी गर्म करने के लिए रखी थी, पानी गर्म हो गया है। छोटा सा एक प्लेट में डाल दी और इसी में ये बर्तन डाल के और इसको अब मैं ढक देती हूँ। ढक के पाँच मिनट के लिए इसको हम स्टीम होने देंगे। पाँच मिनट हो गया है तो अब हम ये वाइट वाले बैटर में भी इनो डाल के और इसके ऊपर एक चम्मच पानी डाल के इसको मिला लेते हैं। वाइट वाला बैटर भी हमारा तैयार हो गया है तो अब हम ढोकला वाला बर्तन निकाल लेते हैं और इसमें हम अब ये वाइट वाला बैटर डाल देंगे। और इस तरीके से डालने के बाद हम चम्मच से इसको अच्छे से चारों तरफ़ फैला देंगे वाइट वाले बैटर को ऑरेंज वाले बैटर के ऊपर। तो मैं फैला लेती हूँ पहले, इस तरीके से हम फैला देंगे। वाइट वाला बैटर डालने के बाद अब हम फिर से इसको स्टीम होने के लिए पाँच मिनट के लिए रख देते हैं। तो फिर से ढक देंगे और पाँच मिनट के लिए स्टीम होने देते हैं। ये वाइट वाला बैटर भी सेट हो जाएगा। पाँच मिनट हो गया है तो अब हम ग्रीन वाले बैटर में भी इनो और एक चम्मच पानी डाल के इसको अच्छे से मिला लेते हैं। ये देखिए वाइट वाला बैटर जो डाले थे ये थोड़ा सा सेट हो गया है तो इसके ऊपर हम ग्रीन वाला लेयर लगा लेते हैं और इसको चम्मच से अच्छे से फैला देते हैं। हर तरफ़ से वाइट वाला जो बैटर दिख रहा है ना, ये बिल्कुल नहीं दिखना चाहिए, इसको अच्छे से ढक देंगे। और अब हम फिर से इसको स्टीम होने देंगे पाँच या सात मिनट के लिए। ढक देते हैं और ढक के इसको हम सात मिनट के लिए स्टीम होने देंगे, क्योंकि लास्ट वाला लेयर है तो थोड़ा टाइम लगेगा। सात मिनट हो गया है तो अब हम ढोकले को चेक कर लेते हैं। तो एक टूथपिक या चाकू ले लीजिए और ढोकले को आप उससे चेक कर सकते हैं। तो मैं टूथपिक ले ली और इसके अंदर डाल के देख लेती हूँ। ये देखिए, टूथपिक एकदम क्लीन निकल रहा है। तो ढोकला हमारा तैयार है। तो अब हम बर्तन को गैस से नीचे निकाल लेते हैं और इसको ठंडा होने देते हैं। ढोकले को आप बहुत अच्छे से ठंडा करके फिर आप इस बर्तन से निकालिएगा, नहीं तो ढोकला टूट जाता है। तो इस तरीके से चाकू से हम बर्तन के साइड को थोड़ा सा खरोच देंगे और एक प्लेट ले लेंगे, उसके ऊपर ये बर्तन हम पलट के और थोड़ा सा इसके ऊपर टैप कर लेंगे और जब हम इस बर्तन को उठाएँगे तो ये अच्छे से निकल गया होगा। तो ये देखिए थोड़ा सा हमारा ढोकला गर्म था, इसलिए थोड़ा सा टूट गया है। तो आप ढोकले को बहुत अच्छे से ठंडा करके ही बर्तन से निकालिएगा। तो अब मैं इसको काट के भी आपको दिखाती हूँ। तो एकदम सॉफ्ट और स्पॉन्जी tricolour Dhokla हमारा तैयार है।
ढोकले को छोटे छोटे पीसेस में काटने के बाद अब मैं इसके ऊपर तड़का लगा लेती हूँ। तो तड़का लगाने के लिए तड़का पैन में एक चम्मच तेल गरम करेंगे, उसमें मस्टर्ड सीड्स डालेंगे और करी पत्ता, हरा मिर्च, थोड़ा सा नमक, चीनी, धनिया पत्ता और सबको तड़काने के बाद उसमें थोड़ा सा पानी डाल देंगे, थोड़ा सा नींबू जूस डाल देंगे और इसके ऊपर ढोकले के ऊपर हम तड़का लगा लेंगे। तो इस तरीके से मैं तड़का लगा ली और आप लोग को वीडियो कैसा लगा कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शेयर करिए। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलिए। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.